तो हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में डिस्कस करूंगा मैं कि जो आज आपका 12th bipartite settlement हुआ है तो उसके बाद मतलब सैलरी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, बेसिक पे कितना बढ़ेगा, कितने परसेंट सैलरी बढ़ेगी और फाइव डे वीक कब से लागू होगा, तो सब चीज़ मैं बताने वाला हूँ अब जो है इसमें। तो आप जैसा भी स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि जैसे मैंने चार अलग अलग पोस्ट लिखी है इसमें, bank clerk, बैंक पीओ और SBI पीओ, सब स्टाफ। तो जैसे आप इस समय मैं थोड़ा जूम करके दिखा रहा हूँ, तो न्यू बेसिक पे आपका किस तरीके से बनेगा, क्या बनेगा, ये मैं आपको बता दूंगा। तो ये देखिए बढ़ा कितना, सत्रह परसेंट इंक्रीज़ हुआ है पे स्लिप पोस्ट में, तीन percent additional after merger of DA, ठीक है। फाइव डे वीक जो है आपका न्यू ईयर मतलब एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से लागू हो जाएगा, ठीक है। अब आप देख लीजिए स्क्रीन पे क्या होने वाला है। तो जो आपका करंट बेसिक पे है सब स्टाफ का चौदह हज़ार पाँच सौ है, bank clerk का उन्नीस हज़ार नौ सौ है, बैंक पीओ का छत्तीस हज़ार है और SBI पीओ का forty one thousand nine hundred sixty है, ठीक है। इसके बाद डीए मर्जर तीस thirty point three eight percent आप जो है करंट बेसिक पे का निकालोगे, तो ये मैंने ऑलरेडी निकाल कर रखा है। तो ये निकालने के बाद जैसे आप चौदह हज़ार पाँच सौ का thirty point thirty three eight percent निकालोगे तो चवालीस सौ पाँच रुपये निकलेगा। ऐसे ही अलग अलग पोस्ट का निकालोगे तो ये निकलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, बेसिक प्लस डीए मर्जर को प्लस करने के बाद आपका, ठीक है, इन दोनों को प्लस करना है, four fourteen hundred five hundred को, fourteen thousand five hundred plus four hundred, मतलब इन सबको प्लस करने के बाद अट्ठारह हज़ार पाँच सौ निकलेगा, ठीक है, अट्ठारह हज़ार नौ सौ पाँच निकलेगा। उसके बाद लोड फैक्टर थ्री परसेंट बढ़ेगा, वो भी प्लस होएगा इसमें। उसके बाद आपका न्यू बेसिक पे निकलेगा। तो ये पहला वाला सब स्टाफ का है, ठीक है, दूसरा वाला bank clerk का है छब्बीस हज़ार सात सौ बीस, और जो ये तीसरा वाला ये बैंक पीओ का है, नॉर्मल जो बैंक होते हैं, और ये नीचे वाले जो है ये SBI पीओ का है छप्पन हज़ार तीन सौ पचास रुपये। तो जो bank clerk वाला है ये यही SBI clerk का भी होगा, क्योंकि कोई ख़ास डिफरेंस नहीं होता, थोड़ा ही फ़र्क पड़ता है। तो इतना ही आप मान के चलो न्यू बेसिक जो है छब्बीस हज़ार सात सौ बीस, ये भी SBI clerk का भी यही होगा। तो अभी आपके पास अपॉर्चुनिटी है, SBI clerk का रिक्रूटमेंट निकला हुआ है, तो आप क्या कहते हैं उसकी अच्छी से तैयारी करिए। तैयारी के लिए मेरे Tricky Banker चैनल को फॉलो करिए, सारा कंटेंट आपको इसमें मिलेगा, ठीक है। मेरे सारी चीज़ प्रोवाइड करता हूँ, फ्री में प्रोवाइड करता हूँ मैं। जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा ही होगा, क्योंकि मैं नई नई वीडियोस लाता रहता हूँ ऐसी ऐसी। क्योंकि आप देख लीजिए ये मैंने अपने चैनल पर बहुत पहले डाल दिया था, मतलब दोपहर को बारह बजे या एक बजे के आसपास आया था ये, तो ये मैंने डाल चुका हूँ इसकी ऑलरेडी में। तो ये चीज़ आप देख लीजिए खुद जो है आपका कितना अच्छा अपॉर्चुनिटी है आपके पास। आफ्टर ट्वेल्व BPS के बाद बाईपाराइट सेटलमेंट के बाद क्या सैलरी बन रही है आपकी, खुद कैलकुलेट कर लीजिए। और जो न्यू ज्वाइन होंगे उसके इस तरीके से सैलरी कैलकुलेट होगी। तो अभी आपके पास अपॉर्चुनिटी है, आप अच्छे तरीके से तैयारी करिए, बढ़िया करके जो है आप सैलरी ये वाली मिल जाएगी। और फाइव डे वीक हो चुका है, अपनी फैमिली के लिए भी टाइम दे पाओगे। फिर पाँच दिन आपको ड्यूटी करनी है, दो दिन आपकी छुट्टी रहेगी सैटरडे संडे की। और ये लागू होगा एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से। तो थैंक यू सो मच. तो मैंने बता दिया आपको जो हर चीज़ के बारे में। अब आप आपकी भी जिम्मेदारी बनती है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बिना सब्सक्राइब करे मत जाना, ठीक है। मेहनत लगती है यार, देखो इन चीज़ों में मैंने आपके लिए ईजी वे में बताया आसान तरीके से, हर चीज़ के लिए मेहनत लगती है, तो देखिए, ठीक है। आगे मैं बताऊंगा कि किस तरीके से चीज़ें होंगी। तो न्यू वीडियोस मेरी स्ट्रेटजी के ऊपर आएगी बैंक की जो है। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसका 2024 में सिलेक्शन पक्का होगा, हंड्रेड परसेंट।